नमस्कार, मैं कुलदीप सरदार। आज आधार के बारे में कुछ अतिरिक्त बातचीत इसलिए भी हो रही है क्योंकि साक्षी सिंह धोनी ने एक ट्वीट किया। जो जब महेंद्र सिंह धोनी आधार कार्ड बनवाने गए थे तो एक सरकारी हैंडल से उनकी, उनका फॉर्म की कॉपी और वो तस्वीर डाल दी गई, जिस पर साक्षी सिंह धोनी ने रविशंकर प्रसाद को मेंशन करते हुए ये बताया कि ये फॉर्म की फोटो डालना कैसे उनकी निजता का उल्लंघन है। तो आज इस बहाने इस मामले की बात भी करेंगे। ये तो खैर एक व्यक्ति की निजता के उल्लंघन की बात हुई, पर क्या आधार भी किसी तरीके से आपकी निजता के लिए कोई खतरा पैदा कर रहा है, जिस तरीके की प्रक्रिया है उसकी, और बाद में जिन लोगों को आधार का सीमित एक्सेस दिया गया है, जिन कंपनियों को, तो वो क्या पूरा मामला है? और सुप्रीम कोर्ट की हाल में आई टिप्पणियों पर भी बात करेंगे कि आधार का इस्तेमाल, आधार के नंबर के जरिए आपकी पूरी जानकारी निकालने का अधिकार किस किस के पास होना चाहिए और किसके पास नहीं। तो पहले तो साक्षी सिंह धोनी वाले मसले से केतन हमारे साथ रहेंगे, ऋषभ रहेंगे, अमित रहेंगे, इन सब के टेक्निकल और कानूनी पक्ष पर भी बात करेंगे, इस आधार की प्रक्रिया पर भी बात करेंगे, बायोमेट्रिक सिस्टम, पहचान का जो बायोमेट्रिक सिस्टम है उसके भी इतिहास भूगोल को खंगालेंगे कि वो बाकी देशों में कितना सफल और असफल रहा है, या उसको लेकर के किस तरह की आपत्तियां अलग-अलग देशों में दर्ज कराई गई हैं। तो सबसे पहले साक्षी सिंह धोनी वाला जो आज का मामला हुआ था, वो आधार के निजता के उल्लंघन का मामला नहीं था। वो ये मामला था कि किसी उत्साही सरकारी कर्मी ने, जो सोशल मीडिया संभालता होगा, वो दो तस्वीरें डाल दी थी। धोनी का आधार के एनरोलमेंट के लिए आना, ये आपत्तिजनक, उसकी तस्वीर आपत्तिजनक नहीं थी। जो आपत्ति साक्षी ने जताई थी वो उस फॉर्म के डाले जाने पर थी जिसमें धोनी की निजी जानकारियां थी। तो ये ये एक अलग चीज है जो आधार हम दिखा सकते हैं क्या अभी?
हाँ, इसमें जो सीएससी जो है ये कॉमन सर्विस सेंटर, इनका जो ऑथराइज्ड हैंडल है, जो वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट है, वहां से ये इन्फो गई कि जो धोनी है उनका रांची में आधार पे जो इन्फो है वो अपडेट हो गई है और उसमें एक फोटो आई साथ में जिसमें वो अपना बायोमेट्रिक्स दे रहे थे और उसके साथ आ, साथ में दो फोटोज थी। जो दूसरी फोटो थी वो ये थी और इसमें आ, जैसे अभी हम लाइव दिखा रहे हैं उसी तरह से स्क्रीन पर जो कुछ भी इन्फो आ रही थी उस वक्त उसका एक फोटो लेकर अपलोड कर दिया गया। तो अब यहाँ पर हमें थोड़ा बहुत उसकी फोटो दिख रही है धोनी की, हालांकि ये फोटो बाद में डिलीट हो गई इसलिए सिर्फ स्क्रीनशॉट बचा हुआ है, तो जिसमें हमें ये धोनी की फोटो दिख रही है, साथ में यहाँ पर कुछ इन्फो थी। तो जिस वक्त ये ट्वीट एग्जिस्ट कर रहा था, डिलीट नहीं किया गया था, उस वक्त ये काफी साफ साफ दिख रहा था।
हाँ।
तो इस पर साक्षी ने क्वेश्चन किया और बिल्कुल सही क्वेश्चन किया। मतलब क्यों धोनी, चलिए धोनी है, बट किसी का भी ऐसा इन्फो बाहर नहीं आना चाहिए।
ठीक है।
और ये साक्षी का ट्वीट है, उस पर रविशंकर प्रसाद का जवाब है।
प्रसाद का जवाब।
एक्चुअली रविशंकर प्रसाद ने भी आ, ऐसा हुआ था कि वो ट्वीट लाइक किया हुआ था।
अच्छा।
हाँ, तो उन्होंने भी उन्होंने भी उन्होंने भी निगलेक्ट कर ही दिया था।
ने इस पर भी ट्वीट किया है।
हालाँकि उन्होंने अपने अकाउंट से सिर्फ धोनी की तस्वीर ही डाली थी, बट इन्होंने कहा कि thank you for bringing it to my notice. तो ये हुआ कि सर नोटिस क्या, आपने खुद ही लाइक किया हुआ है। तो खैर वो बातें हुई, वो ट्वीट डिलीट किया गया। और अभी ऐसा हुआ कि जो ऑफिसर्स वहाँ पे रिस्पॉन्सिबल थे उन्हें, उन पे इंक्वायरी चल रही है और जो वो सेंटर है रांची का, सीएससी का जो सेंटर है, उसे सस्पेंड कर दिया गया है।
हाँ। ठीक है। आधार की आधार आपकी जानकारियों को कितना सुरक्षित रखेगा, रखता है, ये चीज़ थोड़ी विवादों में रही है कि कुछ कंपनियों को उसका सीमित एक्सेस इस तरीके से है कि अब आप जैसे जो लोग जियो सिम यूज़र्स हैं वो उसका प्रोसेस अभी केतन बताएँगे कि वो कैसे काम करता है। तो और इसको लेकर के राजनीतिक दांव पेच भी अलग अलग रहे हैं। जब भाजपा विपक्ष में थी तब भाजपा ने आधार को एक गैर ज़रूरी संस्था बताया था, लेकिन अभी आधार को मैंडेटरी करने के संबंध में केंद्र सरकार आगे बढ़ रही है अलग अलग तरह की सर्विसेज के एवज में। तो अभी इस बीच ये बहस बहुत तेजी से हुई है कि अगर किसी के पास मेरा आधार कार्ड का नंबर है तो क्या वो किसी तरीके से मेरी सारी बाकी जानकारियाँ ले सकता है, अकाउंट नंबर से लेकर के बाकी चीज़ें, एड्रेस और बाकी, और क्या वो मेरी बायोमेट्रिक जानकारियाँ भी ले सकता है, क्या मेरा FINGERPRINT का एक्सेस वो एक्सेस कर सकता है, क्या मेरी आंखों का जो छाप ली गई है वो भी ले सकता है कि नहीं। तो ये अभी जो निजता को लेकर के जो कंसर्न्स हैं उस पर क्या है?
जो प्राइमरी कंसर्न है वो ये है कि जो आधार एक्ट आया था उसमें ऐसा था कि किसी भी तरीके से डेटाबेस में डेटाबेस में चीजें तब गई जब आप सेंटर पे गए, आपने अपना FINGERPRINT, थंब प्रिंट स्कैन करवाया, आयरिस स्कैन करवाई और अपनी बाकी इन्फो दी, तो उस वक्त वो सब कुछ डेटाबेस में चला गया। तो वो जो कुछ भी है वो किसी भी दूसरी पार्टी के हाथ में नहीं जाएगा किसी भी मोमेंट पे। ये सबसे पहला क्लॉज था और यही आ, ये राइट टू प्राइवेसी के अंतर्गत भी आता है। अब हुआ क्या है कि इन्होंने ऑथेंटिकेशन के लिए, लाइक जब आप सिम इशू कराने जाते हैं, लेट से जो जियो पहले से कर रहा है, एयरटेल ने भी अब शुरू किया है, तो जब आप सिम इशू कराने जाते हैं तो एक एंड पे आप अपना थंब प्रिंट देते हैं और एक एंड पे आप अपना आधार नंबर देते हैं। तो जब आप थंब प्रिंट दे रहे हैं तो यहां से अगर आपका चेक किया जा रहा है कि आप वही आदमी हो जो आप खुद को कह रहे हो, तो इसके लिए यही होगा कि हम डेटाबेस से कंफर्म करेंगे। ये जो कंफर्मेशन का प्रोसेस है ये सरकार नहीं कर रही है, ये प्राइवेट एजेंसीज कर रही हैं।
अच्छा।
तो सिंस प्राइवेट एजेंसीज ऐसा कर रही हैं, तीन एजेंसी हैं जिनका नाम है, सिंस वो तीनों अगर ऐसा कर रही हैं तो यानी कि अगर हमारे पास आ रहा है कि हाँ आप वही आदमी हो, या ये है कि आप नहीं, वो आप आदमी नहीं हो, मतलब वो उस डेटा को चेक कर पा रहे हैं, यानी वहां तक उनका एक्सेस है। और सबसे पहला सा, सारा कॉन्ट्रडिक्शन यहीं शुरू हो जाता है कि उनको ये एक्सेस मिला ही कैसे।
ठीक
तो ये जो पहला क्लॉज था कि सब कुछ सिर्फ सरकार के हाथ में रहेगा, वो यहीं पे ही खत्म हुआ जा रहा है।
एक और मतलब यहीं पे इसी इस पर और विस्तार से बात करेंगे। एक मैं रसीद आपको दिखाना चाहता हूं। जब आप आधार कार्ड बनवाने जाते हैं तो ये रसीद आपको दी जाती है। इसमें सबसे ऊपर ये लिखा है इंफॉर्मेशन शेयरिंग कंसेंट, सूचना शेयरिंग सहमति, यस हाँ। तो ये बाय डिफॉल्ट हाँ रहता है और आप चाहें तो इसमें ना भी करवा सकते हैं। अमित बताएं। हाँ,
ये ये मेरी रसीद है और मैं बनवाने गया तो मुझसे जो बना रहे थे उन्होंने मतलब मुझे ये इसका तब पता चला जब मैं उन्होंने मुझे प्रिंट करके इसे दे दिया, यानी प्रोसेस कंप्लीट हो गई। उन्होंने मुझसे एक बार भी नहीं पूछा कि ऐसा कोई ऑप्शन है उसमें आपको हाँ कहना है या ना कहना है। उन्होंने अपनी ओर से हाँ भर के दे दिया और जब प्रिंट करके दिया तो मैं पूरा पढ़ने लगा उसको कि इसमें क्या क्या लिखा हुआ है, तो उसमें एक लाइन ऐसी दिख गई जो ये टर्म्स एंड कंडीशन की तरह है जिसे बहुत से लोग नहीं भी देखते हैं। इसमें मैं एक तरह से सहमति दे देता हूं कि इस, ये जानकारी सरकार शेयर कर सकती है।
अब वो शेयर किससे कर सकती है, वो एग्जैक्ट क्लॉज ये है कि आ, मुझे कोई आपत्ति नहीं है कि अगर UIDAI, जो कि आधार की संस्था है, आ, वो इस जानकारी को UIDAI से नत्थी एजेंसीज के साथ शेयर करे, जो कि एवज में होगा public services including welfare services. तो जन सेवाओं की एवज में अगर UIDAI प्राइवेट कंपनीज को भी कर सकती है।
प्राइवेट कंपनी को भी कर सकते हैं एक्ट के मुताबिक, जो एक्ट का तीन क्लॉज हैं इसमें, हाँ, 45, 47 और 57।
एक्ट के मुताबिक। एक्ट क्या कहता है ऋषभ बता दीजिए। आधार एक्ट के। हाँ हाँ,
तो ये तीनों ही थोड़े प्रॉब्लमेटिक हैं। 57 के मुताबिक ये लोग प्राइवेट एजेंसीज से भी शेयर कर सकते हैं, किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। सरकारी काम के लिए तो इस्तेमाल होगा ही, प्राइवेट के लिए भी हो सकता है। इसके साथ दो और चीज़ें हैं कुलदीप इसमें, आ, जो इसका सेक्शन 45 है और 47 है।
हाँ,
तो 47 प्रॉब्लमेटिक इसलिए है कि इसमें लिखा है कि अगर आपकी जानकारी के आधार पर कोई कांड हो जाता है आधार की इंफॉर्मेशन पे, तो उस केस में विक्टिम केस नहीं कर सकता, आप केस नहीं कर सकते हैं, केस UIDAI ही करेगा।
अच्छा, मेरी, मेरा FINGERPRINT अगर किसी को मिल गया आधार के जरिए तो मैं केस नहीं कर सकता हूँ।
जी नहीं, केस UI, UIDAI करेगा। और 45 है वो इसको और प्रॉब्लमेटिक बनाता है। इसमें लिखा है कि इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस से नीचे रैंक का आदमी इसको इन्वेस्टिगेट नहीं करेगा। तो ये, अ, हर जगह ये प्रॉब्लमेटिक होता है क्योंकि जो एक सामान्य पुलिस वाला होता है हाँ, उसको साइबर क्राइम की जानकारी नहीं होती है, वो उसको उतना ही पता है जितना कि मुझे या तुम्हें या किसी भी रमेश, सुरेश, महेश, दिनेश किसी को पता है। तो वो मतलब खुद ही इस बात से अननोन है। तो ये तीनों क्लॉज इसमें वो हैं। और दूसरी चीज़ है कि आधार के साथ आधार एक बारह डिजिट का नंबर है, तो इसके साथ जुड़ी हैं तो हमारी इंफॉर्मेशन, बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन, FINGERPRINT और आइरिस।
बायोमेट्रिक का मतलब क्या है, एक बार आसान आसान भाषा में उन लोगों के लिए समझना चाहते हैं, बता दीजिए।
हम्म।
बायो
बायोमेट्रिक का लिटरल में शाब्दिक अर्थ होता है फिजिकल मेजरमेंट, मतलब लाइफ मेजरमेंट। और इसको कानूनी चीज़ों में या टेक्निकल चीज़ों में इस हिसाब से लिया जाता है कि आपके शरीर के वो अंग या वो हिस्से जो वक्त के साथ बदलते नहीं हैं, एक माना जाता है कि ये एक ही बना के रखेंगे, एक ही स्वरूप में रहेंगे। ब, हाँ, FINGERPRINT है, आइरिस है, लेकिन इसके साथ दिक्कत है कि ये चीज़ें बदल भी जाती हैं, वक्त के हिसाब से थोड़ा बहुत चेंज आ सकता है।
FINGERPRINT हो गया, आइरिस हो
और दूसरी चीज़ है कि जब इनको रिकॉर्ड किया जाता है तो रिकॉर्ड करने वाला मशीन होता है, आपका FINGERPRINT वो रिकॉर्ड करेगी आइरिस का। और उसमें होता है कि इसमें अगर ध्यान से देखेंगे लेंस लगा के तो खाइयाँ, मतलब आपको रीजेज और वो देखेंगे जो तरंग के फॉर्म में हम लोग पढ़ते थे। तो जब इसको स्टोर करते हैं तो इमेज के फॉर्म में स्टोर होता है, या तो ऑप्टिकल होगा या कैपेसिटर कैपेसिटर बेस्ड होगा। मतलब या तो इसकी इमेज खींच लेंगे लाइट के माध्यम से या बिजली इलेक्ट्रिक करंट के माध्यम से। तो खींचने वाला और स्टोर करने वाला मशीन मशीन है, तो उसमें दिक्कत यह है कि इसको हैक भी किया जा सकता है क्योंकि वो मशीन है। अब ट्रायल एंड एरर करेंगे, आप कई बार करेंगे, वो एक्सेप्ट कर लेगा। मतलब ऐसा होता है। अनिमेश ने भी दिखाया था, जर्मनी में एक लड़के ने, इनका नाम है जेन क्रिसलर, इन्होंने जर्मनी की डिफेंस मिनिस्टर का FINGERPRINT हैक करके उनका अकाउंट एक्सेस कर लिया था।
अच्छा।
हाँ, और इनका दावा है, इनके साथ ऐसे बहुत सारे हैकर्स हैं जिनका ये दावा है कि आपके फोटो के माध्यम से वो आपकी आंखों की आइरिस की भी इमेज निकाल लेंगे और उसको भी हैक कर सकते हैं। इसमें दो चीज़ें और भी हैं कि इसके साथ सबसे बड़ी जो दिक्कत और ट्रेजेडी जिसको कहेंगे वो ये है कि अगर आपका कोई पासवर्ड है, कहीं आप ईमेल में पासवर्ड डालते हैं, फेसबुक में डालते हैं, तो उसको आप दोबारा बदल सकते हैं।
जा सकता है,
इस इंफॉर्मेशन को आप बदल नहीं सकते। एक बार कहीं लीक हो गई तो हो गई, आप बदल नहीं सकते हैं, तो आप ज़्यादा डेंजर में रहते हैं।
बायोमेट्रिक डिटेल्स को हैक करना बहुत आसान बनता जा रहा है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ जो अभी आ गई है वो हमारे फ़ोन का जो FINGERPRINT सेंसर है वो है। यहाँ पे भी जो हैकिंग हुई थी वो हुई थी, कई जो हैकिंग करने वाले जो उस तरह के बताते हैं, वो फ़ोन के जो FINGERPRINT सेंसर है, आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाली या फेसबुक चला रहे हैं, वहाँ से वो डिटेल ले ली गई।
आईफोन अब तो आठ आठ दस दस हजार के फोन में भी सब में आ रहा है वो है। और उसी तरह से इसमें भी हुआ था, तो उनके सामने ही उनको दिखाने के लिए हैक किया गया था। और एक इसमें सवाल आया है हमारे पास कि क्या इस डिटेल को शेयर होने से रोका जा सकता है? तो रोका जा सकता है। आपको आधार की वेबसाइट पे जाके लॉगिन करना पड़ेगा और वहां पे जाके इनेबल करना पड़ेगा कि आपकी बायोमेट्रिक डिटेल शेयर ना हो। तो हाँ, ये आप कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है।
ये अभी भी कर सकते हैं। अगर मैंने पहले टिक किया हुआ है तो मैं जा करके ऑनलाइन अभी अनटिक कर सकता हूँ,
हाँ, आपकी डिटेल बदली नहीं जाएंगी, लेकिन आपकी डिटेल शेयर होना, हाँ, ये दो चीजें की जा सकती।
शेयर नहीं की जाएंगी। अगर मैं इस पर जा करके अनचेक कर दूं ऑनलाइन तो उसके बाद मैं जियो वगैरह का जियो के लिए मैं सिम लेने जाऊंगा, मुझे देंगे कि नहीं देंगे?
पता नहीं।
पता नहीं है, फिर शायद नहीं देंगे। ये टेक्निक देंगे, वो कैसे होगा? हाँ, बहुत सारे सवाल आए हैं और वो बहुत काम के सवाल हैं। मैं चाहता हूँ केतन एक बार नाम ले करके जो यूजर सवाल पूछ रहे हैं और उनके जवाब।
अगर आपने जो अनिमेश ने बताया कि अगर हमने बायोमेट्रिक्स का एक्सेस लॉक कर दिया तो उस केस में भी हमें सिम मिलेगा, क्योंकि उससे सिर्फ ये देखना होता है कि मैं जो अपने आप को बता रहा हूँ, लाइक अगर मैं गया, मैंने बोला केतन, तो वहां पर जब मैं अपना थंबप्रिंट स्कैन करूंगा तो जो मेरे पास आएगा जवाब उस मशीन के थ्रू, वो ये होगा कि हाँ ये केतन है, इसका ये एड्रेस है। उस वक्त पे सिर्फ एक्सेस हो सकता है, हम उसे कहीं पे भी शेयर नहीं कर सकते हैं जो थंबप्रिंट्स होंगे। और इसमें आ, किसने पूछा था?
अभी सवाल नाम के साथ सवाल ले लें।
आ, हाँ, ठाकुर शुभम सिंह कह रहे हैं कि क्या आधार के ही दम पे हमारी निजता का हनन होता है? ड्राइविंग लाइसेंस में भी तो ऐसी चीजें सेम बायोमेट्रिक्स ली जाती हैं और नाम पता सब कुछ लिया जाता है। तो एक्चुअली ऐसा है कि ड्राइविंग लाइसेंस को कोई भी सेकेंड पार्टी एक्सेस नहीं कर रही है, उनका जो डेटाबेस है वहां पर कहीं पर भी आप ड्राइविंग लाइसेंस को दिखाकर अपने आप को ऑथेंटिकेट नहीं कराते हो। आप सिर्फ आपका लाइसेंस पुलिस वाला पूछता है आपके पास लाइसेंस है, आप कार्ड निकाल के दिखा देते हो, लेकिन उसके दम पे आप कहीं भी ट्रांजैक्शन नहीं कर रहे हो, तो आपके ऑथेंटिकेशन की कहीं पे भी जरूरत नहीं पड़ रही है।
बैंक जबकि
हाँ, कहीं पर भी अंगूठा नहीं लग रहा है उसके लिए, कहीं पर भी आपका थंबप्रिंट स्कैन नहीं किया जा रहा है आपके ड्राइविंग लाइसेंस को बेस बनाकर। इस वजह से उसके लिए किसी के पास भी एक्सेस नहीं है उसकी। जब दूसरे के हाथ में पड़, पड़ नहीं रहा है तो वो अभी सेफ है, बट आधार कॉन्स्टेंटली, आधार का जितना भी इंफॉर्मेशन है वो किसी और के हाथ में जा रहा है, लगातार जा रहा है। एक ये है। और हाँ,
कुछ सवाल और आधार कार्ड खो जाने की स्थिति में क्या करना चाहिए, किसी ने पूछा है,
वो तो अब सरकारी है, वो तो काम दफ्तर में जाकर पता चलेगा वो क्या है।
वो तो बताया ही।
सृजन गौरकर ने पूछा है कि आधार को हमारे FINGERPRINT देना कितना सुरक्षित है। सुरक्षित है बशर्ते कि आप उसे लॉक करके रखें। जो अनिमेश ने बताया अभी कि आपके पास 12 डिजिट का नंबर है, उसे वहां लॉगिन करिए आधार की वेबसाइट पर, और वहां जाकर जो भी चेंजेस हैं जिसमें आपको बायोमेट्रिक्स अपने लॉक कर सकते हैं वो लॉक कर दीजिए। तो जिससे ये होगा कि आपके बायोमेट्रिक इन्फो वहां से उठाई नहीं जा सकती है, कम से कम ये फायदा होगा।
ठीक है।
मनु भारती पूछ रहे हैं कि अगर इस तरह से किसी की निजता का उल्लंघन हो तो हम लोगों को पहला कदम क्या लेना चाहिए?
निजता के उल्लंघन से आता है कि इंडिया में निजता को लेकर कोई कानून ही नहीं है। ये आधार को लेकर सबसे बड़ा डिबेट है कि आपको साधारण जो क्रिमिनल एक्ट है कि आपके साथ धोखाधड़ी हुई है, आपके साथ ये हुआ है, आप उसके अंतर्गत केस करेंगे। राइट टू प्राइवेसी है ही नहीं। ऐसा भारत सरकार के अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी ने सुप्रीम कोर्ट में भी कह दिया था कि राइट टू प्राइवेसी हमारा मौलिक अधिकार नहीं है, इसलिए हम इस पर बात नहीं करेंगे। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को तुरंत ही नकार दिया था कि नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि इस पर बात नहीं करेंगे। और अगर इसको हम देखें आधार को कि पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा और सबसे बड़े पैमाने पे भारत में ही बन रहा है। मेरे ख्याल से अब तक लगभग पंचानवे फीसदी या निन्यानवे फीसदी लोगों का भी बन चुका होगा आधार कार्ड इंडिया में। हाँ 110 करोड़ के ऊपर बन चुका है। और ऐसा दुनिया के किसी और देश में इतने बड़े पैमाने पे बायोमेट्रिक्स नहीं लिए गए हैं। सवाल ये उठता है कि आपके FINGERPRINT और आपकी आयरिस जो आँखों के अंदर होता है, पुतलियों के अंदर, उसकी इंफॉर्मेशन लेने की सरकार को ज़रूरत ही क्या है? तो इसका तर्क ये दिया गया कि जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, जो पीडीएस कि हमको राशन और जो डायरेक्ट जी, सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो कि हम दुकानों से जाके सामान उठाते सरकारी जो वो राशन हाँ वो वाले और डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के जो पैसे हमारे अकाउंट में आ जाते हैं सब्सिडी के फॉर्म में, तो कहा गया कि इन चीज़ों के लिए ये ज़रूरी है ताकि ये गलत हाथों में न पहुँचे।
सार्वजनिक वितरण प्रणाली उसको हिंदी
तो उसका था कि अगर वाकई में आप चाहते हैं तो सिर्फ FINGERPRINT से भी काम हो सकता था, आपको बाकी चीज़ों की क्या ही ज़रूरत है। अगर हम अमेरिका से कंपेयर करें कि अमेरिका में भी एक सोशल सिक्योरिटी नंबर चलता है, तो उससे कंपेयर करें तो वो वो भी सिर्फ एक नंबर है, आइडेंटिटी बताता, आइडेंटिटी नहीं बताता, वो नंबर है, वो नंबर फेक भी किया जा सकता है। उसमें बायोमेट्रिक्स नहीं होते हैं, उसमें सिर्फ आपका हाँ कंपल्शन नहीं होता, बायोमेट्रिक्स नहीं होते।
कंपल्शन नहीं होता, कंपल्शन नहीं होता, आप चाहें तो दे सकते
आप चाहें तो किसी के साथ शेयर करें, चाहे तो न करें, अलग अलग राज्यों में अलग कानून है। आप चाहें तो मना कर सकते हैं कि नहीं मैं ये नंबर, इस नंबर का इस्तेमाल नहीं करूंगा। जो हॉलीवुड की फिल्में देखते हैं उनको पता होगा कि फेक नंबर से फेक आइडेंटिटी भी लोग क्रिएट कर लेते हैं।
हैं। एक पूनम झा का सवाल है कि इसे कहाँ कहाँ यूज नहीं करना चाहिए, तो aadhaar card को कहाँ कहाँ यूज नहीं करना चाहिए।
का सवाल है। आधार कार्ड सफाई
तो इसमें ऐसा है कि कोर्ट ने ऑर्डर दिया था और अपने उस ऑर्डर में बोला था 2015 के ऑर्डर में कि पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस और नरेगा, एलपीजी, जनधन योजना और प्रोविडेंट फंड के अलावा कहीं पर भी आधार कार्ड का इस्तेमाल जरूरी नहीं है। इनफैक्ट हो, होगा ही नहीं। ये उस टाइम पे ये किया गया था कि होगा ही नहीं, और आगे से जितने भी ऑर्डर आए हैं उसमें यह बोला गया है कि ये ऑर्डर अभी भी लागू हो रहा है।
सो, हाँ।
और इसमें यह था कि हाँ, इस कानून के बनने से पहले ही, ये कानून 2016 मार्च 2016 में बना था, 25 मार्च को, उससे पहले से ही प्राइवेट कंपनियां इस्तेमाल करना शुरू कर चुकी थीं।
को जो हुआ है उसका।
ये मतलब अपने आप में तकलीफ देह और भयावह भी है। आपको पता नहीं आपकी इन्फॉर्मेशन शेयर की जा रही है। मेजॉरिटी जनता को ये नहीं पता है कि आईरिस और FINGERPRINT इन चीज़ों का स्कैन करके मतलब आपको आपको किस हद तक लोग आपके बारे में जान रहे हैं। तो अगर अमेरिका वाले को और आगे बढ़ाएं तो अमेरिका में 1935 में ही बन गया था ये वाला सिस्टम कि आपको सोशल सिक्योरिटी नंबर दिया जाएगा, लेकिन उसके साथ बायोमेट्रिक्स इंफॉर्मेशन कभी ऐड नहीं की गई और वक्त के साथ उसकी रीच कम करती कम कम किया जा रहा है। मतलब सोशल सिक्योरिटी नंबर का इफेक्ट धीरे धीरे कम किया जा रहा है, लोग आपके बारे में ज़्यादा न जान पाएँ इसलिए कोशिश की जा रही है। यूरोपियन यूनियन ने तो अपने यहाँ ये कह दिया था कि किसी भी इंसान का डाटा स्टोर करना गलत है, जबकि हमारे यहाँ आप क्या करते हैं, इस इंफॉर्मेशन को पाँच साल तक कोई संस्था स्टोर करके रख सकती है, इस बारे में हमको नहीं पता है। हमको ये भी नहीं पता है कि ये सारा डाटा स्टोर करके कोई क्या कर सकता है हमारे साथ।
ठाकुर शुभम सिंह ने एक पॉइंट रेज किया है और वाजिब सा लगता है कि सरकार डिजिटल इंडिया की बात कर रही है, अब इससे पीछे नहीं हटा जा सकता है। सारे वेलफेयर स्कीम में इसका उपयोग होने को है और सरकार को चाहिए कि निजता का उल्लंघन न हो, इसके लिए कोई नियम बनाए, और ये बहुत ज्यादा जरूरी है। और हाँ, ये बात सही है कि जो भी डिजिटल इंडिया के थ्रू और ये जो भी हो रहा है आधार और ये सब, इससे पीछे हटना पॉसिबल नहीं है। ना भी हो, ये सेफ रहे हमारा सिर्फ इतना है।
ये
हम कहते ये नहीं चाहते कि आधार बने ही ना। अच्छी बात है, मतलब पैसे खत्म होंगे, पैसे खत्म नहीं होंगे मतलब जेब में नहीं होंगे।
एक कोई किसी ने पूछा है कि मेरा आधार का लॉगिन नहीं होता है और नंबर जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर था वो खो गया है। नियरेस्ट आधार एजेंट के पास आप जाएं, आप दोबारा वो आपका आधार नंबर लेगा और प्रिंट लेगा और आपके जानकारी में आपका मोबाइल नंबर अपडेट कर देगा। जब आपका मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा, एक आध दिन का समय उसमें लगता है, उसके बाद आप दोबारा लॉगिन, ऑनलाइन लॉगिन कर सकते हैं। बहुत सारे लोग दोबारा ये पूछ रहे हैं कि मैं अगर अपनी इंफॉर्मेशन शेयरिंग रोकना चाहता हूं तो मैं अब क्या कर सकता हूं। पहले बाय डिफॉल्ट टिक हो गया होगा, लेकिन अब मैं रोकना चाहता हूं तो क्या कर सकता हूं। मैं हम लोग पहले बता चुके हैं, अनिमेश ने बताया, एक बार दोबारा मैं चाहता हूं कि अनिमेश बता दें कि जो लोग अपनी, जिन्होंने टिक कर दिया है पहले गलती से, बाय डिफॉल्ट हो गया है, वो लोग क्या करें।
उसका बहुत आसान सा तरीका है, आप आधार की वेबसाइट पे जाइए, अपने आधार कार्ड के जो बारह डिजिट का नंबर होता है उसे लॉगिन करिए और वहां पर एक ऑप्शन होगा कि आप अपनी बायोमेट्रिक डिटेल शेयर करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। आप उसको इनेबल या डिसेबल कर देंगे। जैसे ही अगर आप उसको डिसेबल कर देंगे वो डिटेल शेयर होना बंद हो जाएगी। तो ये बहुत आसान है, जैसे आप फेसबुक पे लॉगिन करते हैं उसमें पासवर्ड बदलते हैं, ठीक वैसा ही है, उसमें कोई ज्यादा मुश्किल प्रोसेस नहीं है। तो बस इतना ही है।
एक एक सवाल है, इंपॉर्टेंट सवाल है। हम बार बार ये कह रहे हैं कि सूचनाएँ लीक हो सकती हैं, मतलब सकती हैं, ये नहीं कहना है कि हो जाएँगी ही, लेकिन हो सकने की स्थिति में बायोमेट्रिक सूचनाएँ लीक होना क्यों ज्यादा खतरनाक है, उसके खतरे क्या हैं? केतन और ऋषभ, आप लोगों ने पढ़ा है इस बारे में, तो बताएँ।
एक फिल्म देखी थी माइनॉरिटी रिपोर्ट, टॉम क्रूज की, तो उसमें वो एक्चुअली उस वक्त की नहीं थी जब वो बनी थी, वो फ्यूचर की फिल्म थी। उसमें ऐसा था कि दुनिया में एक ऐसी ऐसा सिस्टम लागू हो गया है कि आप कहीं पर भी जाएं, आपकी आइडेंटिटी आपके आइरिस के थ्रू होगी, यही था। उसमें यह होता है कि जो पूरा सिस्टम होता है वो टॉम क्रूज के अगेंस्ट हो जाता है और टॉम क्रूज सिस्टम के अगेंस्ट हो जाता है। तो वो लोग ये चाहते हैं कि इसे खत्म कर दिया जाए और टॉम क्रूज बिल्कुल हाथ धो के उनके पीछे पड़ा होता है। तो ऐसे में टॉम क्रूज बचने के लिए कुछ ऐसा करता है कि वो किसी और की आंखें अपनी आंखों में लगा लेता है। हालांकि ये बिल्कुल भी रियल वर्ल्ड में पॉसिबल भी है, बट then पॉसिबल है, बट then हम अपना अंगूठा काट के किसी और का अंगूठा नहीं लगा लेंगे।
possible है, डमी फिंगर्स भी।
हाँ, डमी, डमी फिंगर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट एक्चुअली आपका, आपकी पूरी आइडेंटिटी किसी और के पास जा सकती है। आप किसी और जगह पे हो और आप वर्चुअली कहीं और प्रेजेंट हो सकते हो। तो ऐसा हुआ कि आप एक्सेस नहीं भी कर रहे हो अपने बैंक अकाउंट को और कोई दूसरा कर रहा होगा और वो अपनी मनमर्जी से सारी चीजें कर रहा होगा, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसके पास आपके बायोमेट्रिक्स इंफॉर्मेशन होगी। और बायोमेट्रिक्स इंफॉर्मेशन का मतलब ये नहीं होता है कि उसके पास आपका FINGERPRINT होगा। इस FINGERPRINT को एक कोड में कन्वर्ट किया जाता है जो सेव किया जाएगा, तो उसके पास वो कोड होगा, उसे सिर्फ ये कोड चाहिए, आपका अंगूठा अब जरूरी नहीं रह गया है उसके लिए। तो उसके पास जब वो एक कोड आ जाएगा तो वो कुछ भी कर सकता है।
इसमें होता यही है कि जब हम अपना स्कैन कराते हैं तो वो इसकी एक इमेज खींच के रख लेता है स्कैनर। तो हर जगह ज़रूरी नहीं है कि वही स्कैनर है, अलग अलग जगहों पे अलग स्कैनर होते हैं, उनकी अलग कैपेसिटी होती है, और उस इमेज से जो एक कोड, न्यूमेरिक कोड जनरेट होता है वो हर जगह मतलब डेटाबेस में है वो। तो जब कहीं पे हम इस ऑथेंटिकेट कराते हैं तो वो उसी कोड को एक्सेस करता है और दोबारा जो इमेज लेता है उससे वो मैच कराते हैं। तो ये भी संभावना है कि कहीं दूसरी जगह पे किसी अलग तरह का स्कैनर है, उसकी अलग कैपेसिटी है। इमेज जो पहली बार हमने ऑथेंटिकेट कराया तो उसमें हमें नहीं पता है कि किस तरह की इमेज गई। हाँ, ये आधार के साथ एक और ये ड्रॉबैक है कि जब आप पैन कार्ड या कुछ भी बनवाते हैं उसमें जो आप इंफॉर्मेशन देते हैं वो आपके सामने होता है, प्रिंट होके आता है, उसमें कुछ गलत आएगा तो आप उसको उसमें सुधार करवा सकते हैं। लेकिन इसमें आपको नहीं पता चलता कि क्या वाकई में आपके ही FINGERPRINT गए हैं, आपकी ही आंखों की आइरिस की इमेज गई है या किसी और की है। अगर ऑपरेटर के इरादे सही नहीं है तो उसकी जगह पे किसी और का भी लगा सकता है और आपको इस बारे में बिल्कुल नहीं पता है कि क्या वहाँ पे हुआ है, आप उसमें बदलाव भी नहीं ला सकते हैं। तो वो मैच कराते हैं तो मशीन मैच नहीं भी कर सकती। मान लीजिए भविष्य में सोचिए कि पाँच साल बाद, दस साल बाद सब कुछ ठीक चल रहा है, आप अच्छी खासी नौकरी कर रहे हैं, बीवी है, बाल बच्चे हैं, सब कुछ आप एंजॉय कर रहे हैं, अचानक एक दिन आपको पता चलेगा कि आपकी आइडेंटिटी ही नहीं है। ये एक मतलब दूर की पॉसिबिलिटी है, लेकिन हो सकता है, एक इंसान के साथ भी हो सकता है, लेकिन हो सकता है। आप जाएंगे पता चलेगा कि आप रमेश कुमार हैं ही नहीं, तो उस स्थिति में आप क्या करेंगे? आपकी आईडी मैच करा के आपको आतंकवादी भी घोषित किया जा सकता है, आपको कुछ भी किया जा सकता है।
ठीक है, हम, हम मतलब आपको सभी अतिरेकवादी खतरे भी बता रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि ये सब होने जा रहा है, हो हम चूंकि पूछा गया था सवाल कि इसके संभावित खतरे क्या हो सकते हैं, तो संभावना के सबसे ऊपरी आसमान पे चढ़ करके हम बता सकते हैं कि ये अधिकतम यहाँ तक खतरनाक हो सकता है।
एक दो केसेस बाहर हुए हैं अभी तक, हिंदुस्तान में तो ऐसा नहीं हुआ। जैसे माइनॉरिटी रिपोर्ट स्टीवन स्पीलबर्ग ने बनाई थी, उन्हीं की आइडेंटिटी थेफ्ट हुई थी, उनकी आइडेंटिटी से किसी ने उनके बैंक अकाउंट एक्सेस किए और उसके हाँ रियल लाइफ में, और उसके बाद क्या कहते हैं उनके जो फाइनेंशियल एडवाइजर्स हैं जो लोन वोन देते हैं उनको फिल्में बनाने के लिए प्लानिंग करते हैं, उनसे वो बन के बात भी की और लंबे समय तक पता नहीं चला कि स्पीलबर्ग की जगह कोई और कम्युनिकेशन कर रहा है। इसके अलावा एक डॉक्टर ने किया था, उसने किसी डॉक्टर की आईडी ली और उसकी डिटेल करके वो डॉक्टर बना और अमेरिका में ये हुआ था और एफबीआई के सेंटर तक वो गया, वहां पे उसने काम किया कुछ हफ्तों तक, फिर पकड़ा गया। तो इस तरह के केसेस हुए हैं, दुनिया में हुए हैं, अभी हिंदुस्तान में नहीं हुए।
और कोई सवाल है?
इसमें एक चीज़ और है कि आ, ऐसा वायर ने या और अखबारों ने भी रिपोर्ट किया कि पुलिस और सिक्योरिटी एजेंसीज एक अपना पैरेलल डाटा डेटाबेस भी तैयार कर सकती हैं या कहीं-कहीं कर भी रही हैं। तो उससे दिक्कत ये होगी कि भविष्य में पुलिस या कोई भी इस तरह की संस्था आपको हैरस कर सकती है, उसके पास आपकी इंफॉर्मेशन होगी। हम ये नहीं कह रहे हैं कि पुलिस करेगी ही, क्योंकि मतलब किसी के इरादों पर संदेह नहीं है कि कोई सरकार ला रही है तो गलत सोच के ला रही है या हाँ, ये लूप होल्स हैं कि मतलब टेक्निकल ग्लिचेज हैं जिनके बारे में सरकार शायद अवेयर नहीं भी हो सकती है, या ये मान के चल रही होगी कि नहीं ऐसा होगा, जोखिम ले रहे। क्योंकि जो UID से निकले हैं जो लड़के, कुछ लड़के, कुछ मतलब उनके स्टाफ, इस बात को बड़ा डिफेंड भी करते हैं कि तमाम तरह की इंफॉर्मेशन फैली हुई है फेसबुक पे, ट्विटर पे, वो भी तो उसका भी मिसयूज हो सकता है, हमारे पास है, सरकार के पास है, तो इसका मिसयूज होने की संभावना कम है। इसके साथ वो ये भी जोड़ देते हैं कि इससे जितने घाटे होंगे उससे कहीं ज़्यादा फायदे होंगे। फायदे होंगे लेकिन घाटे जो होंगे उनकी भरपाई कर पाना बड़ा मुश्किल है। आपकी आइडेंटिटी कोई चोरी कर ले, आप क्या ही कर सकते हैं, कहाँ साबित करेंगे।
ठीक है, तो यही है कि आधार को अनिवार्य बनाए जाने के दौर में आप अपनी जानकारी दुरुस्त रखिए, आशंकाओं और संभावनाओं को परखते और जानते समझते रहिए, प्राइवेसी के कानून की मांग करिए, ऋषभ का कहना है।
प्राइवेसी के कानून की मांग करिए।
अपनी जानकारी दुरुस्त रखिए ताकि आपकी जानकारी दुरुस्त भी रहे और सुरक्षित भी रहे। ये लल्लनटॉप के साथ फेसबुक लाइव देख रहे थे आप। मैं कुलदीप सरदार, मेरे साथ थे ऋषभ, अमित और केतन। कैमरे के पीछे अमितेश कुमार।